तो Sweet Con की Season वापस आ चुकी है चलिए इसमें से एक बड्या सी जनैक बनाते हैं तो मैंने यहाँ पर दो Sweet Con लिये हैं और इसको मैंने boil करके लिया है पाच मिनिट के लिये boil कर लिया है और अब इसको इस तरह से सीधा रखे इसके जो करनल्स है उसे हम नाइफ की मदद से निकाल लेंगे तो स्वीट कॉन को बॉयल करने के बाद यूज करने से इसमें जो मिठा से वो ज्यादा बढ़ जाती है तो आप इसको बॉयल करने के बाद ही यूज करिएगा और इसको हम एक बोल में शिफ्ट कर लेते हैं तो कब से देखे तो एक कब जितने स्वीट कॉन है ये तो मैंने यह पर एक कब बेसन लिया है तो बेसन को थोड़ा थोड़ा करके एड़ करेंगे और स्वीट कॉन के साथ अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे और जितना कप के हिसाब से स्वीट कॉन है उतना ही बेसंद लेंगे फिर इसमें हम डाल देंगे फाइनली चॉप किया हुआ प्याज, हरा धनिया और हरी मिर्ची और फिर इसमें हम डालेंगे चावल का आटा, दो बड़ा चमज भरके टेस्ट के अकॉर्डिक नमक डालेंगे, चाट मसाला ढालेंगे थोड़ा सा आमचूर डालेंगे चटपटापन लाने के लिए और लाल मिर्ची पावडर डालेंगे, तो कश्मेरी लाल मिर्ची पावडर है इससे कलर जो है, एकदम मस्त आएगा पानी डालेंगे, पानी थोड़ा साही एड़ करेंगे, सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो यहाँ पर जो बैटर है थोड़ा सा स्टिफ रखेंगे, और तेल को भी गरम करने के लिए रख दिया है, तो हम बना रहें क्रिस्पी कॉन भजी, तो बारिश का भी बने, तो इसे हम फ्राइ होने देंगे, मीडियम टु हाई फ्लेम पे, जब तक के अंदर से कुख हो जाए, बाहर से बढ़ी आसा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए, तो फ्लेम जो है, मीडियम टु हाई रखेंगे, तो यहाँ पर जो भजिया है, अच्छे से फ्राइ हो चु तो चलिए इसे निकाल लेते हैं, इसके साथ मैंने एक लसन की सुखी चटनी भी बनाई है, इसे आप भजिया के उपर छिड़क के खाए, बहुत ही मस लगता है, तो यह वही चटनी है, जो हम वड़ा पाव के साथ अकसर खाते हैं, तो इसके लिए बेसन लिया है, आधा पानी डाल देंगे थोड़ा सा, नमक, हल्दी और लाल मिर्ची पावडर डालेंगे, अच्छे से इसे विस्क कर लेंगे, और इसका एक सेमी थिक बैटर बनाएंगे, और तेल जो है, यह भी अच्छे से गरम होना चाहिए, तो आप देख सकते हैं, जो बैटर है, एकदम प फ्राइ करेंगे, जब तक यह अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्क हो जाए, मीडियम हाई फ्लेम रखेंगे, तो रेसिपी वीडियो अगर पसंद आ रहा है, तो जल्दी से कमेंट में यमी टाइप कर लीजे, इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेर करेंगे, फ्रें हलका सा गोल्डन ब्राउन आने तक इसे फ्राइ करेंगे, और अभी इसे हम ट्रांसफर कर देते हैं एक ब्लेंडिंग जार में, इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, इसे कलर अच्छा आएगा, और तीखा पन लाने के लिए मैंने इसमें डाल दिये हैं चिली फ तो रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट और फॉलो करना ना भूलिएगा, चलिए जल मिलेंगे एक और ऐसी अमीर रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, बाई बाई